हालो फ्रेंट्स मैं हूँ साधना शिवासतो स्वागत करती हूं सभीक अपनी चनल पर आज हम बनाने जा रहे हैं फालसे की ड्रिंक फालसे जो है गर्मियों का फ्रूट है बहुत ही टेस्टी खटमिठा सा इसका टेस्ट रहता है और उतनी ही ड्रिंक जो है इसकी वह बहुत ह सब्सक्राइब है बहुत है नहीं लगी गेगी आप बहान निकलेंगे तो आपको शीतलता प्रदान करेगा और बहुत सारी इसकी खूपिया थिल दूप वाली गर्मी में एक बहुत ही नेजिक रहता है और इसकी अपने पाईदे तो है इसको बनाना शुरू करेंगा करते हैं बहुत जादा समगरी की जरूतनी होती है बहुत कुछ करने की भी सब्सक्राइब पानी मिलाई है उसमें अपने स्वाधर सा नमक और चीनी मिलाकर के बढ़िया सा ड्रिंक तयार करतें तो चलिए स्टाट करतें सबसे पहले फाल से को हम इसमें डाल करके थोड़ा सा जिसे के इसका ऊपर की जो लेरिंग है वो बीच से अलग हो जाएगी फाल से बहुत ही सॉफ्ट रहते हैं इसलिए हमें बहुत जादा पीशने की जरुत नहीं है बस हलका सा मिलाई है वो इसके बीच से अलग हो जाएगा और उसके हम फिर मिलाकर के ट्रिंक तयार करेंगे इसके में एजाएगा नहीं आट करेंगे जिसी ही चल जाएगा, यह फाल से मिल हम पा के दोर्ण बना कर के त्यार करेंगे और इसके साथ हम इसमें डाल देते हैं काल नमक और शुगर पावडर, काल नमक दोर जिक के लिए हमने 1 2 ती किया ता लिए हम हम तो चमत शीनी आता तो डायरेक्ट शुगर भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा पानी भी इसमें डाल देते हैं, अगर आपको मीठा पसंद नहीं है, तो आप शुगर हटा भी सकते हैं, आप खाली नमक से भी ए ड्रिंक बना कर के तयार कर लेते हैं, वह भी बहुत पास्टिक और बहुत टेस्टी बहुत बढ़ा लगेगा, इसलिए में बहुत महीन वाला शुगर यूज नहीं किया, हम इसको चान लेते हैं, यह देखे सारी बीच वह इसमें इस तरह स्रह के, यह देखे हैं, यह देखे हमारी फाल से की बन कर के तयार हो गई है, हमने इससे बीच से अलग किया है, इसका पलप आपको देख रहा होगा, यह बहुत ही टेस्टी लगेगा, क्योंकि सारी पॉस्टिकता है, इसके अंदर ही है, हमने कुछ भी इससे अलग नहीं किया है, चान करके, बीच के अलावा, अब हम इसको थोड़ा सा चिल्ड कर देते हैं, तो इसके हम थोड़ी सी करेंगे, जो ताज़गी आपको फील होगी, बहुत ही अल्टिमेट होगी, आप इससे जरूर ट्राय कीजेगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेर कीजिए मेरी वीडियो का प्रिफ्रेंस के स मिलते हैं आगले वीडियो में एक नई recipe के साथ, एक नई drink के साथ, तब तक के लिए धनेवाद दोस्तों,